हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका अपने YouTube channel Tiger Tech Gaming में। तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप बहुत ही मस्त होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि अगर जो आप teen Patti खेल रहे हैं तो teen Patti में किस तरह आप पत्ता सेट कर सकते हैं, ठीक है, और कौन-कौन से पत्ते की कैसे पहचान की जाती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सबसे पहले आप लोग को बहुत ही भरपूर और नॉलेज अच्छा खासा देने वाला हूँ, वो भी teen Patti से रिलेटेड। अगर जो ये नॉलेज आप सीख जाते हैं तो आपको कोई हरा नहीं सकता। और teen Patti के कुछ ऐसे छः नियम बताऊंगा, छः रूल्स बताऊंगा, तो इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा। दोस्तों मैं बताऊंगा कि आप सबसे पहले तिरेल कैसे बना सकते हैं, कौन सा तिरेल सबसे बड़ा होता है। उसके बाद मैं बताऊंगा पक्की रन कैसे बना सकते हैं। हाँ देखिए दोस्तों, मैं कॉपी पेन के जरिए आपको बताऊंगा, हो सके तो आप कॉपी पेन एक लेकर बैठ जाइएगा। सबसे पहले मैं बताऊंगा तिरेल कैसे बनाते हैं, कौन सी बड़ी तिरेल होती है, ठीक है। उसके बाद मैं बताऊंगा पक्की रन कैसे बनाते हैं, कौन सबसे बड़ी पक्की रन होती है, कच्ची रन कैसे बनाएंगे, कलर कैसे बनाएंगे, जुट कैसे बनाएंगे, हाई कार्ड कैसे बनाएंगे। उसके बाद लास्ट में गाइस मैं आप लोग को एक डेमो का प्रैक्टिस करके आपको विन करके जीत करके दिखाऊंगा और छह का रूल्स आपको समझाऊंगा। तो उससे पहले मैं बता दूं भाई लोग, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू न्यू आया फर्स्ट टाइम आया, सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। उससे क्या होगा कि जो भी अच्छे अच्छे trick या वीडियो मैं बताऊंगा वो सबसे पहले आपके पास जाएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम आगे की ओर लेके चलते हैं और वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और मज़ेदार है। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा कि सबसे बड़ी तिरेल क्या होती है और तिरेल कैसे बनाए। तो ये देखिए, जो आज की इस वीडियो में मैं छः रूल्स बताऊंगा, छः नियम बताऊंगा। तो आज का हमारा पहला नियम और पहला रूल्स है तिरेल कैसे बनाए, ठीक है। तो ये देखिए, अगर जो आप teen Patti का पत्ती खेल रहे हैं दोस्तों, किसी के साथ, चाहे दस बंदे हैं चाहे बीस बंदे हैं, तो उसमें अगर जो आपकी teen Patti ऐसे आ जा रही है, ठीक है, इक्का का अगर जो teen Patti आ जा रही है तो इक्का की ये teen Patti सबसे बड़ी पत्ती मानी जाती है, सबसे बड़ी, आपको कोई हरा नहीं सकता, ठीक है। ध्यान से देखिए, ये हुकुम है, ये कलर पान का है और ये ईंट का है। तो ये सबसे बड़ी तिरेल आपकी मानी जाएगी, इक्का का तिरेल, और आपको कोई हरा नहीं सकता, ठीक है। उससे छोटी जितने भी हैं, बादशाह के हैं, गुल्लू के हैं, इक्का के हैं, दहला के हैं, जो भी teen Patti आ गई वो एक तिरेल हो गया। लेकिन ये अगर जो इक्का की तिरेल आ गई, इक्का की teen Patti आ गई, तो ये आपकी सबसे बड़ी पत्ती मानी जाएगी। आप हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट विन कर सकते हैं और आपको कितना भी कोई बड़ा पत्ती लगा ले आपको कोई हरा नहीं सकता, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये पहला नियम आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। दूसरा नियम मैं बताऊंगा पक्की रन। तो बहुत सारे ऐसे भाई लोग हैं कि जो teen Patti खेलते हैं लेकिन पत्तियों की पहचान नहीं कर पाते हैं। उनके पास कौन सी पत्ती आ गई है तो वो क्या छोटी पत्ती है कि बड़ी पत्ती है, कौन सी पत्ती है, उसके हिसाब से वो पैसा नहीं लगा पाते हैं। तो सबसे बड़ी पत्ती तो ये आप लोग को पता ही हो गया कि तिरेल हो गई। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि पक्की रन। तो पक्की रन ध्यान से देखिएगा किस तरह होता है, वो भी आप लोग जान जाइए, पहचान जाइए, तो हो सकता है आपको बहुत ही मदद करेगा वो।
ये होता है गाइस पक्की रन, आप ध्यान से देखिएगा, ये आपकी होती है पक्की रन इक्का के। देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये पक्की रन होती है। क्यों पक्की रन होती है कि तीनों दोस्तों ये क्रम वाइज होती है और तीनों एक ही कलर की होती है हुकुम की, इसलिए इसे पक्की रन कहा जाता है। देखिए इक्का सबसे बड़ी पत्ती होती है, तीन इक्के होते हैं जिसके पास वो बंदा सबसे बड़ा पत्ता है, ठीक है, वो सबको जीत लेगा। लेकिन अगर जो तीन इक्के नहीं है किसी के पास तो ये सबसे बड़ी पक्की रन मानी जाती है। जो दूसरे नंबर का नियम है दोस्तों, ये दूसरा नियम है आपका कि पक्की रन इसे कहते हैं। अगर जो आप teen Patti खेल रहे हैं, आपके पास तीन पत्ती में ये तीन पत्ती आ जा रहा है तो इससे भी आप बहुत सारा पैसा जीत सकते हैं और आपको चाल पे चाल मारना है, ये आपका पक्की रन में काउंट होगा, ठीक है। अब चलिए मैं आपको बताऊंगा कच्ची रन, ठीक है। बहुत सारे भाई लोग हैं जो पत्ती आ जा रही है तो मान लीजिए पक्की रन तो आपको पता ही हो गया, ठीक ना, तीनों क्रमवाइज है, तीनों सेम कलर की हैं। अब चलिए भाई लोग मैं आपको तीसरा रूल्स और तीसरा नियम बताने जा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा है कच्ची रन, यानी तीसरा नियम आप ध्यान से देखिएगा तो ये होता है कच्ची रन। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा पहले आप लोग, ठीक है, क्या अंतर आपको दिख रहा है वो ध्यान से पहले देखिएगा। ये जो पक्की रन है गाइस, यहाँ पे तीनों क्रम वाइज है और तीनों सेम एक कलर की है, हुकुम की पत्ती है, इसलिए इसे पक्की रन मानी जाती है, पक्की रन कहा जाता है। और यहाँ पे क्या है, तीनों अलग कलर की हैं, तीनों क्रम वाइज है लेकिन तीनों दो कलर के। यहाँ पे देख लीजिए ये दोनों चीड़ के हैं और ये एक पान का है, इसलिए ये कच्ची रन मानी जाएगी। तो इससे आप ज़्यादा नहीं चल सकते, एक से दो हाथ चल सकते हैं, ठीक है। चलिए ये मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये भी आप समझ गए होंगे। दोस्तों मैंने पहले आपको तिरेल बता दिया, दूसरे नंबर पे पक्की रन बता दिया, तीसरे नंबर पे कच्ची रन बता दिया। अब आपको बताऊंगा कलर, ठीक है। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा क्योंकि वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और मज़ेदार है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए अब आपको मैं बताऊंगा कलर। अगर जो आप teen Patti खेल रहे हैं तो आपके पास कोई ऐसी पत्ती आ जा रही है जिससे आप कलर की पहचान कैसे कर सकते हैं, तो ध्यान से समझिएगा। तो आपने पहला समझ लिया तिरेल किस तरह बनाते हैं वो समझ लिया, दूसरे नंबर पक्की रन भी समझ लिया, कच्ची रन भी समझ लिया। अब चौथे नंबर पे आप समझिए कलर। अगर जो आप teen Patti खेल रहे हैं तो आपके पास ऐसे आठ नौ दस करके क्रमवाइज पत्ती आ जा रही है, तो ये भी एक रन की तरह काम करेगी दोस्तों, एकदम पक्की रन की तरह काम करेगी। ये है कि ये छोटी पत्ती है, ठीक है, और वो जो थी इक्का बासा गोलू वो बड़ी पत्ती थी। अब देखिए ये हमारा एक कलर का भी हो गया, ठीक है। और दूसरी बात कि ये तीनों क्रम वाइज है आठ नौ दस, तो ये हमारा एक पक्की रन से भी काम करेगा और कलर भी हो सकता है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरे लास्ट तक देखिएगा क्योंकि ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आज के जो इस वीडियो में छः नियम बताऊंगा दोस्तों, आप लोग सीख जाते हैं ना तो बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए यहाँ पे पाँचवें नंबर पे मैं बताऊंगा कि जुट, ठीक है। अगर जो आप जुट कैसे बना सकते हैं वो भी आप जान लीजिए।
अगर जो मान लीजिए आप teen Patti खेल रहे हैं तो आपके पास चाहे बादशाह का दो पत्ती आ गया, चाहे इक्का का दो पत्ती आ गया, चाहे गुल्लू का दो पत्ती आ गया, चाहे कोई भी पत्ती एक कलर की दो पत्ती आ जा रही है गैस, तो उसे हम जुट कहते हैं, ठीक है। उसे आप जुट करके बना लीजिए। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं बादशाह की दो पत्ती और ये है, तो ये जुट है, ये इससे आप ज़्यादा हाथ नहीं चल सकते हैं, इससे आप ज़्यादा नहीं चल सकते, ना ज़्यादा खेल सकते, एक से दो हाथ चलेंगे फिर आपको बैठ जाना है, ठीक है। चलिए अब छठवें नंबर पे मैं बताऊंगा, अगर जो आपको teen Patti खेल रहे हैं तो आपके पास कोई भी पत्ती नहीं लग रही है, जैसे कि तिरेल नहीं लग रही है, पक्की रन नहीं लग रही है, कच्ची रन नहीं लग रही है, कलर नहीं लग रही है, जुट नहीं लग रही है, तो लास्ट में क्या लग सकता है, हाई कार्ड, जो छठवें नंबर पे है ये आपका हाई कार्ड हो गया, ठीक है। तो आपका छठवां नियम यही है कि आपको आठ नौ दस यहाँ पे ये हो गया तो हाई कार्ड, सबसे बड़ी पत्ती ये हो गई, ये हाई कार्ड, यानी आपको ज़्यादा कुछ नहीं चलना है, आराम से बैठ जाना है, ठीक है। चलिए अब दोस्तों मैं आपको समझाऊंगा बहुत ही अच्छी तरह से, ठीक है। अब आपको मैं डेमो करके खेल के दिखाऊंगा और सारा चीज़ आपको क्लियर कर दूंगा। तो दोस्तों आपने पहला नियम भी सीख लिया होगा, तिरेल कैसे बनाए, पक्की रन कैसे बनाए, कच्ची रन कैसे बनाए, कलर जूट, हाई कार्ड। चलिए अब आपको मैं प्रैक्टिकली डेमो करके दिखाऊंगा और इस छह रूल्स में, छह नियम में मैं देखता हूँ, छह लोगों के बीच पत्ती बांटता हूँ कि किसके पास कौन सी पत्ती आ रही है, उसके बाद मैं फाइनली आपको समझा दूंगा, ठीक है। तो चलिए इस चीज़ को ध्यान से देखिएगा गाइज, क्योंकि वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और मज़ेदार है। ये सब पत्तियाँ मैं ले ले रहा हूँ, ठीक है, इसको अच्छे सफल कर ले रहा हूँ, फर्री भी मार ले रहा हूँ ऐसे, ठीक है। अब इसको मैं यहाँ नीचे रख दे रहा हूँ। अब यहाँ पे मैं दोस्तों छह लोगों के बीच बांटूंगा और आपको बताऊंगा, जो भी नियम मैंने बताया वो छह नियम आपको बताऊंगा, तो ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक ना। यहाँ पे देख लीजिए छः लोगों के बीच मैंने डिवाइड कर दिया है, आपको तीन तीन पत्ती बांट के फिर छः नियम मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। चलिए ये पत्ती को मैं साइड कर दे रहा हूँ। चलिए देख लीजिए ये छः जो नियम बताए हैं आपको, देखते हैं किसमें कौन सी पत्ती लगी है। मान लीजिए आप छः बंदों के साथ खेल रहे हैं, ये देखिए, अरे वाह, तो ये देखिए छः सात आठ आपका ये कच्ची रन की तरह कलर हो गया, ठीक है। तो ये आप कच्ची रन में भी काउंट हो जाएगा, रन मानी जाएगी लेकिन कच्ची रन मानी जाएगी। छः सात आठ दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो आपकी कच्ची रन है तीसरे नंबर पे, यहाँ पे ये हो गई छः सात आठ। चलिए ध्यान से पहले समझिए, छः सात आठ आपकी ये कच्ची रन हो गई। अब ये आपका हो गया गैस, ध्यान से समझिएगा क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार। यहाँ पे देखिए ये छः सात आठ रन हो गया आपका कच्ची रन, ठीक है। और यहाँ पे दुक्की का जुट हो गया, तो ये आपका हो गया चौथे नंबर, पाँचवें नंबर का ये नियम हो गया दुक्की का जुट, ठीक है। चलिए इसे देख लेना है, ये कुछ नहीं है तो इसको क्या हमारा मान लेंगे दोस्तों, यहाँ पे हाई कार्ड हो गया, जो लास्ट नंबर पे मैंने बताया था छठवें नियम में हाई कार्ड, क्योंकि यहाँ पे तीनों ये दोनों एक कलर का, ये अलग है, तो ये हमारा सबसे बड़ी पत्ती का, तो ये हमारी हाई कार्ड मानी जाएगी। अब आपको यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ चौथे नंबर पे, इसमें भी कुछ नहीं है गाइस, ये भी हमारा हाई कार्ड माना जाएगा, ठीक ना, ध्यान से समझिएगा। और दो तीन पाँच ये एक हमारी मतलब सूची आप मान लीजिए, एक तरह से ये पत्ती लगी है, दो तीन पाँच ये हमारी एक पत्ती लगी है, ठीक है। और लास्ट में ये देख लेते हैं, लास्ट में ये हो गया इक्का, तो ये भी हाई कार्ड हो गया, ठीक है। तो ध्यान से समझिएगा दोस्तों मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया इस वीडियो में कि तिरेल सबसे बड़ी पत्ती होती है, तिरेल कैसे बना सकते हैं वो कैसे मैंने बनाया आपको बताया होगा, कच्ची रन कैसे बना सकते हैं वो भी बताया होगा, पक्की रन वो भी सब, कलर्स जूट सेट सब कुछ मैंने आपको बता दिया इस वीडियो में, ठीक है। उसी के हिसाब से उसी के आधार पर मैंने छः लोगों के बीच यहाँ पे पत्ती डिवाइड करके दिखाया है, तो जिसमें ये छः सात आठ कच्ची रन लग गया है, ठीक है, यहाँ पे दुग्गी की जूट लग गई है। तो ऐसे ऐसे करके फिर बाकी ये हाई कार्ड है, बाकी सब कुछ हाई कार्ड लग गया है, दो तीन पाँच एक बड़ी पत्ती है, तो इसमें कौन जीत रहा आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं और उम्मीद करता हूं यहाँ तक जो भी नॉलेज दिए हैं, जो भी ट्रिक दिए हैं आपको, अब I hope कि आपको बहुत ही अच्छे समझ में आ गया होगा, ये छः रूल छः नियम सीख गए होंगे, ठीक है। तो दोस्तों इसके अलावा मेरे चैनल पे और भी बहुत वीडियो है, जैसे teen Patti kaise khele, अंदर बाहर कैसे खेले, मांग पत्ता कैसे खेले, बहुत सारा वीडियो है। teen Patti खेलने के सही रूल सही नियम, teen Patti बारीकी से खेले, सब तरह का मैंने वीडियो बना के रख दिया है, आप लोग जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।